इस वक्ती बड़ी खबर जो आ रही है उसके बारे में आपको बता दे चुनावायों की विकेंसी फुल होने के बाद चुनावी तारीकों का इंतजार था 2014 और 2019 में भी मार्च में तारीके आई थी इस बार तारीकों का एलान कभी भी हो सकता है आज या कल चुनाव की तारीक आने की अठकले हैं कल ही आनन फानन में दो चुनाव आयुक्तों की नियुक्ती हुई ग्यानेश कुमार और सुखबीर संधू को मुक्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार के साथ ही बनाया गया दोनों चुनाब आयूकतों ने कारेभार संभाल लिया और आब आयोग बैठक करेगा, समिख्षा करेगा और ये तै होगा कि तारीखों का एलान कब हो चुनाब तयारी की बैठक और इस बैठक में ये डिसिजन लिया जाएगा कि ये तारीखों का एलान कब किया जाना है इस आयोग की बैठक में ये समीक्षा होगी कि तारीखों का एलान कब होगा और आज कल में चुनाब की तारीखों का एलान होना संभव है इस वक्त चुनाव आयोग की विकेंसी फुल होने के बाद चुनावी तारीकों का इंतजार हो रहा है 2014 और 2019 में मार्च में तारीकें आई थी इस बार तारीकों का एलान कभी भी किया जा सकता है आज या कल चुनाव की तारीक आने की अटकलें लगाई जा रही है कल ही आननफानन में दो चुनाव आयुक्तों की निउपनी हुई ज्यानिश कुमार और सुखबीर संधू को मुख्य चुनाव आयुक राजीव कुमार का साथी बनाये गया दो चुनाव आयुक्तों ने कारेभार समभाल लिया और अब आयोग बैठक करने वाला है समीक्षा करेगा और ये तै करेगा कि तारीकों का एलान कब किया जाना है अटकलों के हिसाब से कभी भी तारीकों का एलान किया जा सकता है अगर बाद 2014 और 2019 की करें तो तारीकों का एलान मार्च में ही किया गया था और अभी हम मार्च के मिड में आ चुके हैं और तारीकों का इंतजार हो रहा है फिलहाल अब तारीकों का एलान कभी फी किया जा सकता है आज कल में चुनाब तारीकों के आने की अटकले लगाई जा रही है दोनों चुनाव आयोक्तों ने कामकाज कल संभाल लिया और उसके बाद अब यही इंतजार है कि चुनाव की तारीकों का एलान कब होगा आज सुबह 11 वजे चुनाव आयोक की एहम बैठक होनी है बैठक में चुनाव तयारियों की समीक्षा की जाएगी और हो सकता है इस बात का एलान ही किया जाए कि चुनाव कब होगे बैठक में चुनाव तारीकों के बारे में समीक्षा होगी और उस पे अटकले अभी से आ रही है कि आज या कल में चुनाव तारीक के जो है उसका एलान किया जाएगा जी एंटी पे आप देख रहे हैं बड़ी खबर बैटक में चुनाव तारीकों की समीख्षा की जाएगी आज चुनाव तारीकों के अलान पे मंथन होने वाला है और इस वक्त की बड़ी खबर यही है कि दोनों चुनाव आयुक्तों ने कल काम काज संभाल लिया है दोनों चुनाव आयुक्तों ने काम काज संभालने के बाद आज से बैठक में समीख्षा करने का एलान किया है और हो सकता है इसके साथी साथी एलान किया जाए कि चुनाव की तारीके कौन सी होंगी 2014 की बात करें तो मार्च के दोरान ही यह एलान किया गया था और पirt उसके बाद 2019 की अगर बात करें, तब भी मारच का ही महीना था जब चुनाव आयोग ने ये इलान किया था कि चुनाव कब होंगे और अब एक बार पिछ से 2024 में मारच का महीना और अंतिम मारच में या तो चुनाव की तारीकों का इलान होगा या ये भी अटकले लगाई जा रहे हैं कि आज या कल में ही चुनाव की तारीखों का एलान हो जाएगा आज सुभे 11 बजे चुनाव आयोग की बैठक नए चुनाव आयोग तो ने अपना पदभार संभाल लिया है और चुनाव का एलान कभी भी हो सकता है या नेश कुमार सुक्पीर सिंग संधू ने पदभार कल संभाला चुनाव आयोग की आज सुभे 11 बजे एहम बैठक की बात कही गई है और बैठक में चुनाव तैयारियों की समीक्षा भी की जाएगी और तारीखों की बात भी हो सकती है और उसके बाद जल्दी ऐलान होने की संभाब ना दी तो रो चुनाव आयोगतों ने कल अपने कामकाज का भार उठा लिया है आननफानन में कल दो चुनाव आयोगतों ने कल बोर्चा संभाला और कल ही कारे भार भी संभाल लिया और शायद अटकले लगाई जा रही है कि ये इसलिए जल्दी हुआ क्योंकि तारीकों का एलान होना है और आज सुभे 11 बजे की बैठक के दौरान इस पर बातचीत होगी चुनाव की तैयारियों का जाइजा लिया जाएगा और उसके बाद एलान की खोश्रां की जा सकती है चुनाव का एलान कभी भी हो सकता है इस वक्त की ये बड़ी खबर चुनावायों की विकेंसी फुल होने के बाद अब चुनावी तारीकों का ही दजार है कहा जा रहा है कि मार्च में तारीके अक्सर आती हैं और इस बार तारीकों का एलान कभी भी हो जाएगा हाला कि मार्च की शिरुवात से ही तारीकों के एलान की बात कहीं जा रही है लेकिन फिल्हाल प्रधान मंत्री कई योजनाओं का शिला न्यास करते नजर आ रहे हैं और लगातार चुनावी दौरे पे हैं इस बार तारीखों के एलान में कुछ देरी की संभावना है लेकिन फिर भी आज या कल चुनाव की तारीख आने की अठकले लगाई जा रहे हैं कब दो चुनाव आयुकतों की न्युक्ती हुई ग्यानेश कुमार और सुख Kirbyर संधु को मुख्यों चुनाव आयुकत राजीर कुमार का साथी बनाया गया दोनों चुनाव आयूगतों ने कारेभार कल ही संभाला और अब आयूग बैठक करेगा, समीक्षा करेगा और ये तय होने की संभावना है कि तारीखें कब हो, तारीखों का एलान कब हो चुनाव की तैयारियों की बैठक के बाद अब डेट आ सकती है और इसकी तैयारियों का जाइजा फिलहाल लिया जाएगा ग्यारा बजे के आसपास ग्यानेश कुमार सुखबीर सिंग संभू जो पदभार समबाल चुके हैं, अब वो आज बैठक में ये तैय करेंगे कि तारीखों का एलान कब किया जाए, कौन सी तारीखें होंगी, मार्च का ही महीना है जब ये अटकले लगाई जाती है कि मार्च में ही ये तारीखों का एलान किया जाता है और फिल्हाल अटकले लगाई जा रही है कि आज आकल में ये एलान होना संभव है, चुनाब तैयारी की बैठक के बाद डेट आ सकती है, चुनाब की तैयारियों का जाइज़ा फिल्हाल 11 बजे की बैठक में लिया क्द़र stiff और और जुरूसाउरेस सेवाग सेफेड़ में शॉड़ की जाता सेफेदार तर Cambridge